स्वागत है दोस्तों आप लोगों का हमारे चैनल पे। आज के इस वीडियो में हम लोग क्लास टेन साइंस से बुक से चैप्टर वन जिसका नाम है Chemical Reactions And Equations. आज के इस वीडियो में हम लोग इस चैप्टर का जो जो इंपॉर्टेंट पॉइंट्स है इस बुक में वह सब हम लोग देखेंगे। तो चलिए आज का वीडियो हम लोग शुरू करते हैं। सबसे पहले चलिए हम लोग समझते हैं केमिकल रिएक्शन होता क्या है। तो देखिए केमिकल रिएक्शन का मतलब होता है, सबसे आसान भाषा में अगर मैं कहूँ तो नए सब्सटेंस का फॉर्मेशन। अगर कहीं भी नए सब्सटेंस का फॉर्मेशन हो रहा हो तो वहाँ पे केमिकल चेंज होता है। ओके, और केमिकल चेंज को ही हम लोग केमिकल रिएक्शन के नाम से भी जानते हैं। यहाँ तक आप लोगों को क्लियर हुआ। अब हम लोग इसको याद कैसे रखेंगे, तो जैसे मान लीजिए कि आपका ए बी सी डी एक ये रेक्टेंगल है, ओके, और इसमें जो आपकी ये जो मान लीजिए ये ए बी सी डी एक रेक्टेंगल है, तो आपका ए मान लीजिए एक पहला बॉन्ड है, बी सी डी ऐसे ये बॉन्ड है, चार बॉन्ड से मिलकर एक रेक्टेंगल बना हुआ है, ओके। और यह क्या हुआ कि इसमें, ये जब अपने आप को रीअरेंज किया तो यह एक अलग से एक दूसरा शेप बना लिया जो कि ए बी सी तीन बॉन्ड है। अब आप लोग यहाँ पे अगर देखें तो जो आपका पहला वाला सामान है, जैसे कि ये रेक्टेंगल है, इसको आप लोग देख के नहीं बता सकते इसका दूसरा सामान क्या था, आपको तो लगेगा ये रेक्टेंगल ही रहेगा, लेकिन यहाँ पे अगर आप लोग देखें तो यह ट्रायंगल का शेप ले चुका है, ओके। तो यहीं पे आपको देख सकते हैं ये केमिकल रिएक्शन का यहाँ स-, आ, काम हो रहा है। यहाँ पे पूरा का पूरा नया सब्सटेंस का फॉर्मेशन हुआ। क्यों होगा, तो देखिए कैसे होता है। तो क्या होता है कि न्यू प्रॉपर्टीज, न्यू प्रॉपर्टीज तो आपको आ गई किससे, तो रीअरेंजमेंट ऑफ बॉन्ड्स, ठीक है। अब आप लोग चलिए हम लोग चलते हैं आगे। अब आपको यहाँ पे एक एक्टिविटी दिया हुआ है, अब चलिए इसको भी हम लोग समझते हैं। तो देखिए इसमें क्या है कह रहा है, यहाँ पे आपको एक फिगर दिया है, जैसे कि यहाँ पे क्या है कि यहाँ पे ये आपका एक, एक क्या हमने एक टोंग लिया, ओके, जिससे कोई भी सामान पकड़ा जाता है। आप लोग एक, अ, टोंग लीजिए और उससे मैग्नीशियम रिबन को पकड़ लीजिए और क्या कीजिए कि बर्नर के पास ला के इसको जलाइए, ओके। तो आप लोग यहाँ पे एक प्लेट दे सकते हैं और यहाँ पे आपका क्या है, मैग्नीशियम ऑक्साइड है, ओके। या इसको जलाने के बाद क्या करेक्ट हुआ है, मैग्नीशियम ऑक्साइड, ओके। अब देखिए, अब आपको प-, बताना है कि यहाँ पे आपने क्या ऑब्जर्व किया। तो देखिए आपने जब इस, आ, इसको मैग्नीशियम रिबन को जलाया वंस विथ डेजनिंग फ्लेम, तो क्या हुआ कि यह जला भी और व्हाइट कलर का एक डेजनिंग फ्लेम निकला, और वह क्या था, तो वह आपका था मैग्नीशियम ऑक्साइड, ओके। और देखिए अब यह जो आपका रिबन, अब देखिए जो आपका क्या है, जो आपका मैग्नीशियम है उसको हम लोग रब क्यों करते हैं, रगड़ते क्यों हैं यूज करने के पहले, ओके। हम लोग उसको सैंड पेपर से रगड़ते हैं, तो क्यों रगड़ते हैं, तो क्या होता है ना कि जो आपका ये मैग्नीशियम है इसके ऊपर एक ऑक्साइड, अ, ऑक्साइड का रियल चह, क्या होता है, चहल जाता है, ओके। उसको हटाने के लिए हम लोग सैंड पेपर का यूज करते हैं, ठीक है। यहाँ तक आप लोगों को क्लियर हुआ। अब चलिए आगे चला जाए हम लोग। तो अब देखिए, अब अगला हमें आ जाता है एक्टिविटी वन पॉइंट टू। अब इस एक्टिविटी में क्या कह रहा है इसे हम लोग चलिए समझते हैं। तो देखिए एक्टिविटी वन पॉइंट टू क्या, क्या कहता है, कह रहा है कि हमें रीड नाइट्रेट सॉल्यूशन को एक टेस्ट ट्यूब में डालना है, ठीक है, और उसमें कुछ पोटेशियम आयोडीन सॉल्यूशन को उसी में फिर डालना है, ठीक है। तो अब आपको बताना है कि आपने क्या ऑब्जर्व किया। तो आप लोग ऑब्जर्व करेंगे एक येलो प्रेसिपिटेट, प्रेसिपिटेट बनेगा, ओके, और वह क्या होगा, तो वह आपका होगा P B I to, okay, यानी कि आपका रीड आयोडीन रहेगा।
ओके, अब चलिए अब अब बात करते हैं हम लोग एक्टिविटी 1.3 क्या कहता है। तो देखिए इसमें आपको क्या करना है, कुछ जिंक ग्रेन्यूल्स के क्या करने हैं, कुछ क्रिस्टल ले लीजिए, ठीक है, और इन अ कोनिकल फ्लेक्स और या फिर टेस्ट ट्यूब में। अब कह रहे हैं कि उसमें आप लोग हाइड्रोक्लोरिक एसिड या फिर सल्फ्यूरिक एसिड को ऐड कीजिए। अब आपको क्या करना है कि वहाँ पे आपको बचा के करना है क्योंकि वह एसिड है, नहीं तो आपका हार्ट भी जल सकता है। अब आपको बताना है कि आपने क्या वहाँ पे कुछ ऑब्जर्व किया या फिर वहाँ कुछ आपके साथ हुआ जिंक ग्रेन्यूल के साथ। तो देखिए हाँ हुआ, क्या हुआ, तो जो जिंक था उसको अगर हम लोग हाइड्रोक्लोरिक एसिड के साथ रिएक्शन करवाए तो यह चेंज हो जाएगा जिंक क्लोरीन प्लस आपका हाइड्रोजन। ओके, यह क्यों हुआ, तो यहाँ पे ये डिस्प्लेसमेंट रिएक्शन हो रहा है। ओके, क्योंकि ये जो जब का जिंक मेटल है ना, ये ज़्यादा रिएक्टिव है आपके किससे, तो हाइड्रोजन से। ओके, हाइड्रोजन मेटल से, इसलिए इसको रिप्लेस कर दिया। यहाँ तक क्लियर है। और देखिए अब आपको बताना है कि टच the conical flask. अब जब यह एक्टिविटी हम लोग कर रहे थे तो जो आप जिस टेस्ट ट्यूब में हमने उससे डाला था, अगर उसको हम लोग टच करें तो क्या हमें कुछ वहाँ चेंज मिलेगा, तो हाँ वहाँ मिलेगा। वहाँ पे टेम्परेचर चेंज होगा। टेम्परेचर क्या रहेगा, तो टेम्परेचर बहुत ज़्यादा एक्सोथर्मिक हो गया होगा। एक्सोथर्मिक का क्या मतलब, एक्सोथर्मिक का मतलब होता है वहाँ पे बहुत ज़्यादा हीट रिलीज कर रहा होगा। ओके, अब चलिए अब, अब आपको बताना है। अब देखिए अब बात करते हैं कि आप लोग कैसे पता करेंगे कि कहीं भी केमिकल चेंज हुआ है या नहीं। तो आप लोग चार चीज़ें देख के बता सकते हैं। अगर उस, उस वहाँ पे अगर किसी ची-, चीज़ का, अगर किसी चीज़ का स्टेट चेंज हो गया, जैसे सॉलिड सामान था वह लिक्विड में चेंज हो गया, तो आप लोग बता सकते हैं वहाँ पे केमिकल चेंज हुआ है, या फिर चेंज इन कलर, या फिर इवोल्यूशन ऑफ गैस, या फिर चेंज इन टेम्परेचर। ओके, यह चार चीज़ें, यह चार चीज़ें, सॉरी सॉरी सॉरी, यह चार चीज़ें आप लोग देख के बता सकते हैं कि वहाँ पे केमिकल रिएक्शन हुआ है या नहीं। ओके, अब इसको याद करने के बहुत आसान तरीका आप लोग याद कर लीजिए जी एस टी सी। क्या याद करना है, जी एस टी सी। जी का मतलब गैस, एस का मतलब आपका क्या हो जाएगा स्टेट, और टी का मतलब टेम्परेचर, और सी का मतलब हो जाएगा कलर। ओके, अब चलिए अब चला जाए हम लोग आगे। अब देखिए अब बात करते हैं हम लोग केमिकल इक्वेशन की। केमिकल इक्वेशन ये जो है ये आपका एक वर्ड इक्वेशन है। ओके, जैसे मैग्नीशियम प्लस ऑक्सीजन ये लिखा हुआ है, और जो आपका इक्वल टू के पहले वाला होता है उसको हम लोग रिएक्टेंट्स कहते हैं, और इक्वल टू के बाद वाले को हम लोग प्रोडक्ट कहते हैं। तो आपका प्रोडक्ट क्या है, मैग्नीशियम ऑक्साइड है। ओके, अब चलिए अब हम लोग देखते हैं आगे, और इसी को हम लोग अगर इक्वेशन में लिखें, केमिकल इक्वेशन में, तो आप लोग इसको शॉर्ट फॉर्म में इसके लिखते हैं, जैसे M G plus O two equal to M G O. इसको हम लोग क्या पढ़ेंगे, magnesium plus oxygen equal to magnesium oxide. Okay, अब चलिए अब आपको क्या करना होता है, अब बात करते हैं बैलेंस केमिकल इक्वेशन। आपने केमिकल इक्वेशन तो यहाँ पर लिख लिया, क्या, तो magnesium plus oxygen equal to magnesium oxide. अब इसको बैलेंस भी तो करना होगा। तो देखिए जैसे आपको एक एग्जांपल दिया जिंक प्लस सल्फ्यूरिक एसिड, तो आपका प्रोडक्ट बना है जिंक सल्फेट प्लस हाइड्रोजन। तो इसको अगर हम लोग क्या करना हो तो zinc plus H two S O four, तो जेड एन आपका जिंक का होता है, सल्फ्यूरिक एसिड होता है H two S O four, product आपका क्या है जिंक सल्फेट, तो जेड एन एस ओ फोर और प्लस एच टू। ओके, यहाँ तक आप लोगों को क्लियर हुआ। अब चलिए, अब देखिए इसमें क्या है। अब यहाँ पे ये सब आपको स्टेप दिए हुए हैं किसको, तो बैलेंसिंग करने का। तो यहाँ पे बहुत लोग इसको जानते हैं। ओके, ये सब पढ़ने का आपको कोई ज़रूरत नहीं है अगर आप लोग इसको जानते हो, या हम लोग क्लास एट या क्लास नाइन से पढ़ते आ रहे हैं। इसमें बस आपको स्टेप सेवन जो है इसका ध्यान रखना होता है। ओके, ये क्या कहता है स्टेप सेवन, इसको भी समझिए। ये कहता है कि जो आपका फिजिकल स्टेट है उसको हमें सिंबल में लिखना होता है। जैसे कि आप लोग यहाँ पे देखिए, अगर कोई सामान सॉलिड है तो हमें एस से, जैसे यहाँ पे दिखाया है थ्री एफ ई, तो ये आपका क्या है, ये आपका सॉलिड है। तो इसी तरीके से आपको भी दिखाना होगा। Plus four H two O, तो एच टू आपका क्या है, गैस है। तो प्रोडक्ट आपका बना F E three O four, तो ये सॉलिड और प्लस फोर एच टू ओ, तो ये गैस। ओके, अब देखिए, अब बात करते हैं एक्वस। आपके चार तरह के क्या हो सकते हैं, फिजिकल स्टेट हो सकते हैं। एक्वस हो सकता है, सॉलिड हो सकता है, लिक्विड हो सकता है और गैस हो सकता है। गैस को हम लोग जी से रिप्रेजेंट करेंगे, लिक्विड को एल से करेंगे और सॉलिड को हम लोग एस से करेंगे और एक्वस को हम लोग ए क्यू से करेंगे। अब आप लोग एक्वस का मतलब हो सकता है कि नहीं जानते हो, मैं तो नहीं जानता था लेकिन मुझे आज मालूम चल गया है। तो देखिए एक्वस का मतलब होता है वाटर के अंदर। अगर वाटर के अंदर कोई सामान है तो उसको हम लोग कहेंगे एक्वस सॉल्यूशन। ओके, अब चलिए चले जाए हम लोग आगे, ठीक है। अब देखिए अगला आप लोगों को क्या दिया है। अब हम लोग बात करते हैं टाइप्स ऑफ Chemical Reaction की। तो इसमें सबसे पहले बात करते हैं कॉम्बिनेशन रिएक्शन की। इसको हम लोग याद कैसे रखेंगे, जैसे मान लीजिए कि दो गो क्या था, दो गो आपके पास मान लीजिए कि दो गो छोटा छोटा एक रसगुल्ला था, ठीक है, दो गो आपके पास दो रसगुल्ले थे छोटे छोटे। अब एक आदमी आपके पास आया और कहा कि छोटू सुनो ना इधर, तुम ये दोनों रसगुल्ले मुझे दे दो। आपने बोला क्यों? तो उन्होंने बोला कि अगर ये तुम दोनों रसगुल्ले मुझे दे दोगे तो मैं तुम्हें एक बड़ा सा रसगुल्ला दूंगा। ओके, तो यहाँ से अगर आप लोग एक चीज़ याद रख सकते हैं कि जब दो चीज़ें छोटे-छोटे मिले और एक बड़ा चीज़ बन जाए प्लूरल के रूप में, तो वही होता है आपका कॉम्बिनेशन रिएक्शन। ओके, मैंने बस आपको एक छोटा सा एग्जांपल दिया था इसको याद करने के लिए कि आपके पास दो छोटे रसगुल्ले हैं, एक बार एक व्यक्ति क्या बोला कि मुझे लाओ मुझे दे दो ये सब और मैं तुम्हें एक बड़ा सा रसगुल्ला दूंगा। ये आप लोग कॉम्बिनेशन रिएक्शन इसके माध्यम से याद कर सकते हैं। ओके, तो इसका एग्जाम्पल भी चलिए देख लिया जाए। तो जैसे यहाँ पे आप लोग देख सकते हैं कि सी ए ओ जो कि सॉलिड है, जो आपका कैल्शियम ऑक्साइड है, इसको हम लोग क्विक लाइम कहते हैं, प्लस एच टू ओ, यानी कि अब जो आपका क्विक लाइम है वो सॉलिड स्टेट में, तो यहाँ पे आपको स्टेट में क्या करना होगा, रिप्रेजेंट करना होगा। Okay, plus H two O, H two O आपका क्या, वाटर किस फॉर्म में रहता है, लिक्विड। तो प्रोडक्ट आपका बनेगा सी ए ओ एच का होल ट्वाइस, किस में, तो एक्वस में, और ये आपका क्या है, स्लिक लाइम में, प्लस हीट। ओके, यहाँ तक आप लोगों को क्लियर हुआ।
अब यही आपका क्या है कि ये आपका इंपॉर्टेंट है, इसको आप लोग थोड़ा सा याद कर लीजिएगा, ये कभी-कभी पूछ देता है एग्जाम में। और देखिए इसी से उठा के एक यहाँ पर भी आपका इक्वेशन बनाया गया है, जैसे कि जब हम लोग सी ए ओ एच का होल तो ऐसे यहाँ पे प्रोडक्ट में बना हुआ था, ठीक है। तो अब हम लोग अगर कैल्शियम हाइड्रोक्साइड को हम लोग कार्बन डाइऑक्साइड गैस के साथ रिएक्शन करें तो आपका प्रोडक्ट बनता है calcium carbonate, okay, plus water. अब जो आपका कैल्शियम कार्बोनेट है ये आपका एक पीपीटी है, यानी कि क्या है, प्रेसिपिटेट है, ओके, प्रेसिपिटेट, ठीक है। अब ये इसको हम लोग नॉर्मल नाम से, इसका नाम भी हम लोग रखते हैं, क्या है, तो इसका नॉर्मल नाम आपका मार्बल, हम लोग इसको मार्बल के नाम से जानते हैं, किसको, तो कैल्शियम कार्बोनेट को। अब चलिए, अब आप लोग तीन चीज़ें याद कर लीजिए, ये आपका बहुत ही इंपॉर्टेंट है। पहला ये केमिकल नेम और कॉमन नेम। पहला कार्बन, अ, क्या है, तो ये आपका कैल्शियम ऑक्साइड है, इसका आपका कॉमन नेम होता है क्विक लाइम, ओके। अगला है आपका कैल्शियम हाइड्रोक्साइड, इसका कॉमन नेम होता है स्लिक लाइम। और फिर अगला है सी ए सी ओ थ्री, इसका कॉमन नेम होता है मार्बल या फिर आपका लाइम स्टोन, ओके। यहाँ तक क्लियर हुआ। अब देखिए, अब बात करते हैं और भी कॉम्बिनेशन रिएक्शन का, चलिए एग्जांपल लेते हैं। जैसे बर्निंग ऑफ कोल, तो आपका एग्जांपल देगा कार्बन प्लस ऑक्सीजन, कार्बन आपका सॉलिड है, ऑक्सीजन आपका गैस है, तो ये दोनों अगर मिल जाए तो आपका बनता है कार्बन डाइऑक्साइड जो कि गैस होगा, ओके। अगला एग्जांपल है formation of water from H two gas and O two gas. जैसे कि यहाँ पर दिया two H two, two H two gas, gas आपका यहाँ पे डिनोट करना होगा, प्लस ओ टू जो कि यहाँ पे गैस, तो आपका प्रोडक्ट बना है two H two O liquid, okay. अब चलिए और भी एग्जांपल हम लोग देख लेते हैं। तो अब देखिए, अब हम लोग देखते हैं कि एक्सोथर्मिक का कुछ एग्जांपल जिसमें हीट रिलीज करेगा, ओके। तो देखिए अब इसका कैसे, जैसे बर्निंग ऑफ नेचुरल गैस, ठीक है, तो इसका आपका क्या हो सकता है, इसका देखिए सी एच फोर जो कि गैस रहेगा प्लस टू ओ टू जो कि गैस रहेगा, ओके। और इन दोनों को अगर हम लोग कंबाइन करें तो आपका प्रोडक्ट बनेगा सी ओ टू जो कि गैस है प्लस टू एच टू ओ जो कि आपका गैस है, ओके। यहाँ तक आप लोगों को क्लियर हुआ। अब चलिए आगे चला जाए। अब देखिए आपको एक और एग्जाम्पल दिया है, क्या है, तो जैसे कि C six H twelve O six, ये आपका क्या है, ग्लूकोज है, प्लस सिक्स ओ टू यानी ऑक्सीजन का अगर छः आपका क्या है, हम लोग छः ऑक्सीजन के मॉलिक्यूल को मिलाएं तो आपका प्रोडक्ट बनेगा सिक्स सी ओ टू जो कि एक्वस होगा plus six H two O plus energy, okay. अब चलिए हम लोग चलते हैं आगे, यहाँ तक आप लोगों को क्लियर हुआ। अब चलिए अब हम लोग बात करते हैं डिकम्पोजिशन रिएक्शन की। अब इसको आप लोग कैसे याद करेंगे, तो मान लीजिए कि आपके पास एक बहुत बड़ा सा एक समोसा है, ओके, और अब आप लोग इस उसको समोसे को लेकर मार्केट में घूम रहे थे, तो फिर आपको एक आदमी भेटा है। अब उन्होंने बोला कि सुनो ना छोटू, ये जो तुम्हारा समोसा नहीं है मुझे बहुत अच्छा लग रहा है, यह समोसा तुम मुझे दो दो दे दो। अब आप लोग पूछेंगे क्यों दूं, तो आप उन्होंने बोला कि अगर तुम मुझे ये समोसा दो दोगे तो मैं तुम्हें क्या दूंगा, तो मैं तुम्हें अपने पास से दो छोटे-छोटे समोसे दे दूंगा, जो कि तुम लोगों को, तुम दो भाई हो तो तुम दोनों आराम से खा सकते हो। तो इस तरीके से आप लोग इसको डिकम्पोजिशन रिएक्शन को याद कर सकते हैं, ओके। अब चलिए अब बात करते हैं डिकम्पोजिशन रिएक्शन का एग्जाम्पल कैसे क्या हो सकता है।
तो अब देखिए ये जो आपका एक्टिविटी 1.5 है यही आपका यहाँ पे बता रहा है, जैसे कि two F E S O four, अगर हम लोग फेरस सल्फेट को हीट करें, अब देखिए जो आपका हीट है ना ये जब भी ऊपर लिखा होगा तो समझ लीजिएगा ये आपका इंडोथर्मिक है। ओके, इंडोथर्मिक का क्या मतलब है? इंडोथर्मिक का मतलब है कि उसमें आपको हीट देना होगा। ओके, उसमें से हीट कभी रिलीज नहीं करेगा, उसमें आपको हीट देना होगा। तो आपका प्रोडक्ट बनता है F E two O three जो कि सॉलिड रहेगा, इसको हम लोग कहते हैं फिलिस, फेरिक ऑक्साइड, और फिर साथ ही साथ बनेगा एस ओ टू जो कि गैस है, फिर आपका बनेगा एस ओ थ्री, ये भी आपका गैस है। ठीक है, अब चलिए अब देखिए जो आपका ये देखिए this is a decomposition reaction, आपका डिकम्पोजिशन रिएक्शन जो आपका फेरस सल्फेट क्रिस्टल है ये आपका होता है F E S O four plus seven H two molecule का होता है। ओके, अब चलिए चला जाए आगे, अगला देखिए, अगला आपका दिया सी एस सी ओ थ्री जो कि आपका लाइम स्टोन है। अब ये जो आपका C S C O three है इसको हम लोग एक और नाम से जानते हैं, क्या? तो हम लोग इसको मार्बल के नाम से जानते हैं। अब इसको जब हम लोग हीट देंगे तो आपका यह फिर से चेंज हो जाएगा calcium oxide plus C O two में। ओके, कैल्शियम ऑक्साइड को हम लोग कॉमन नाम से क्या जानते हैं? सी आपका क्विक लाइम जानते हैं। ओके, अब चलिए अब देखिए एक्टिविटी 1.6, एक्टिविटी 1.6 आपको यहाँ पे समझा दिया, जैसे कि आपको यहाँ पे two P V N O three का होल ट्वाइस आपका ये एक सॉलिड है, यानी लीड नाइट्रेट को जब हम लोग हीट करेंगे तो आपका प्रोडक्ट बनेगा टू पी वी ओ जो कि सॉलिड है lead oxide plus four N O two जो कि गैस है और साथ ही साथ ऑक्सीजन बनेगा। ओके, फोर एन ओ टू यानी नाइट्रोजन डाइऑक्साइड। और यही जो आपका फोर एन ओ टू है ना, यही आपसे पूछता है कि इसमें ब्राउन फ्यूम्स क्या है, तो यही आपका एन ओ टू गैस या आपका यहाँ पे ब्राउन फ्यूम्स है। ओके, अब चलिए चले जाए आगे, अब बात करते हैं एक्टिविटी 1.7 की। तो यहाँ पे देखिए, यहाँ पे ये आपका एक्टिविटी समझाया गया है। यहाँ पे आपको देख सकते हैं कि यहाँ पे आपका कैथोड है एक तरफ और यहाँ पे एनोड है एक तरफ। अब यहाँ पे एनोड और कैथोड का क्या मतलब है, तो देखिए एनोड का मतलब होता है पॉजिटिव चार्ज, यानी कि आपका कि कहाँ पे, तो आपका राइट तरफ जो है ना, यहाँ पे नहीं, ये आपका क्या हो गया, तो मान लीजिएगा ये आपका क्या है, तो ये आपका राइट हैंड है, तो इधर आपका लेफ्ट हैंड, तो लेफ्ट हैंड की तरफ आपका एनोड आ जाता है यानी कि पॉजिटिव चार्ज, और राइट हैंड की तरफ कैथोड आ जाता है यानी कि आपका निगेटिव चार्ज। ओके, अब जो आपका कैथोड है, कैथोड के पास आपका रहता है हाइड्रोजन, और जो आपका एनोड है इसके पास रहता है ऑक्सीजन। ओके, इस साइड रहता है। अब देखिए, अब इसे क्वेश्चन इसमें पूछा है what happens in each case, तो देखिए ईच केस में क्या होगा। इससे पहले आपको दिया is the volume of gas collected the same in both the test tube. अब अब जो कैथोड है इसके बाद जो हाइड्रोजन, आ, क्या हो रहा है, कलेक्ट हो रहा है क्या ये, और जो आपका यहाँ पे एनोड है यहाँ पे जो ऑक्सीजन कलेक्ट हो रहा है, क्या इन दोनों का वॉल्यूम सेम रहेगा? तो इसका आंसर है नहीं। क्यों? क्योंकि जो आपका हाइड्रोजन और O2 है इसका आपका रेशियो होता है टू इस टू वन, जो आपका दो ऑक्सीजन का मॉलिक्यूल रहता है और एक हाइड्रोजन का मॉलिक्यूल रहता है। ओके, अब देखिए उसके बाद पूछ रहा है what happens in each case. तो देखिए जो आपका O2 है ना वो आपका एक ब्लू फ्लेम होगा। क्यों? क्योंकि यह आपके एक बर्न बहुत तेजी से करेगा। ओके, और जो आपका H2 gas है यह बस एक पॉपअप साउंड प्रोड्यूस करेगा, यह बर्निंग नहीं करेगा, बर्निंग बहुत कम करेगा। अब चलिए अब बात करते हैं एक्टिविटी 1.8 की। अब देखिए एक्टिविटी 1.8 आपको ये दिया है, जैसे कि टू ए जी सी एल जो कि आपका सॉलिड रहेगा, अगर इसको हम लोग सनलाइट की मदद से क्या करें, स्प्लिट करें, तो आपका प्रोडक्ट बनेगा टू ए जी जो कि सॉलिड है प्लस सी एल टू जो कि गैस है। ओके, अब देखिए ये आपका एक पहला वाला हो गया, एक और इसमें हम लोग का एग्जाम्पल दिया होता है जो कि आप लोगों का ये है, क्या है तो two A G B R. Okay, आपका इसको भी सनलाइट में अगर हम लोग लाएं तो ये आपका प्रोडक्ट बन जाता है टू ए जी जो कि सॉलिड होगा प्लस बी are to जो कि गैस रहेगा। और ये दोनों एग्जाम्पल आपके क्या है, फोटोलाइटिक डिकम्पोजिशन के एग्जाम्पल है। ओके, और ये जो दोनों एग्जाम्पल है इसका हम लोग यूज करते हैं किसमें, तो ब्लैक एंड व्हाइट फोटोग्राफी में। ओके, आप चलिए चला जाए आगे। एक क्वेश्चन आप लोग यहाँ देख सकते हैं कि पूछ रहे हैं और solution of substance X is use for white washing, name the substance X and write its formula. तो आपका जो एक्स सब्सटेंस है वो है आपका कैल्शियम ऑक्साइड या फिर क्विक लाइम उसको हम लोग कहते हैं। और आपका केमिकल फार्मूला इसका होता है सी ए ओ यानी कि कैल्शियम ऑक्साइड। ओके, और क्या है, write the reaction of the substance X name in first above with water. तो आपका हो जाएगा C A O plus H two O, तो प्रोडक्ट बनेगा सी ए ओ एच का whole two S plus heat. Okay, यहाँ तक क्लियर हुआ। अब चला जाए आगे, अब बात करते हैं डिस्प्लेसमेंट रिएक्शन की। तो इसको याद करने के लिए बहुत ही आसान तरीका है। आप लोग देखिए, आप लोग बस इसको देखिए ए प्लस बी सी ऐसे ही कीजिए और बी सी को एक ब्रैकेट में डाल लीजिए। अब जो होगा ए है ना, यह सी के साथ जाकर मिल जाएगा और जो बी है यहाँ पे अकेला हो जाएगा। इसी को कहते हैं डिस्प्लेसमेंट रिएक्शन। और यह कब होता है, जैसे कि यहाँ पे एग्जांपल चलिए मैं आपको बताता हूँ। जैसे आपका एग्जांपल है एफ ई जो कि सॉलिड है, okay, plus C U S O four copper sulphate, तो आपका प्रोडक्ट बनेगा F E S O four plus C U. यहाँ पे अगर आप लोग देखें तो जो आपका आयरन है, यह यहाँ पे जो ये कॉपर है ना, यहाँ पे यह क्या है, यह आपका यहाँ पे देखिए, इसके लिए आपको क्या करना होगा, यहाँ से आपको रिएक्टिविटी सीरीज याद करना होगा। अब रिएक्टिविटी सीरीज का क्या है, तो के एन ए सी ए, के यानी potassium, sodium, calcium, magnesium, aluminium, zinc, आपका iron, PB, hydrogen, PB यानी रीड, हाइड्रोजन, फिर आपका यहाँ पे हो जाएगा कॉपर, फिर आपका हो जाएगा सिल्वर और गोल्ड। ओके, और इसको याद करने का बहुत ही आसान तरीका, बहुत लोग ऐसे याद कर सकते हैं, जैसे कि केदारनाथ का माली आलू जला फीका पकाता है, हाई कोर्ट है जी आपका। ओके, मैं इस तरीके से याद किया हूँ, आप लोग और कोई तरीका से भी इसको याद कर सकते हैं, कोई दिक्कत नहीं है। जैसे कि एग्जाम्पल यहाँ पे जो आपका, यहाँ पे देखिए कॉपर आपका यहाँ कहाँ आ रहा है, कॉपर यहाँ पे आ रहा है, ठीक है, और हाइड्रोजन ठीक इसके ऊपर आ रहा है, ठीक है।
तो ये कि हमें कॉपर देखना है और एफ देखना है। तो एफ आपका यहाँ पे ऊपर आ रहा है, तो एफ क्या है, तो एफ यहाँ पे हाई रिएक्टिव मेटल है, इसलिए ये कॉपर को क्या करेगा, रिप्लेस करके यहाँ पे अपना आ गया, तो आपका बन गया F E S O four plus C U. Okay, जो कि सी यू है सॉलिड और F E S O four क्या है, एक्वस है। एक और एग्जाम्पल देख लीजिए, जैसे कि zinc plus U S O four, तो आपका प्रोडक्ट बनेगा Z N S O four plus C U, क्योंकि जेड यहाँ पे क्या है, जेड एन क्या है, मोर रिएक्टिव है। एक और example P B plus U C L two, फिर तो आपका प्रोडक्ट बनेगा P B C L two जो कि एक्वस रहेगा प्लस सी यू जो कि सॉलिड रहेगा। ओके, अब चलिए अब बात करें डबल डिस्प्लेसमेंट रिएक्शन की, तो इसको भी आप लोग बहुत आसानी से याद कर सकते हैं, जैसे A B plus C D, तो आपका प्रोडक्ट बनेगा यहाँ पे केवल ए सी हो जाएगा, ओके, और यहाँ पे हो जाएगा बी डी, यहाँ पे ए जाके सी से कंबाइन करेगा और बी जाके डी से कंबाइन करेगा। ओके, एग्जाम्पल जैसे यहाँ पे एक्टिविटी 1.10 देख लीजिए, जैसे N A two S O four जो कि एक्वा है, सोडियम सल्फेट इसको कहते हैं, plus B A C L two जो कि एक्वा है, बेरियम क्लोराइड। ओके, और ये जो दोनों अगर हम लोग कंबाइन करें तो आपका प्रोडक्ट बनता है B A S O four plus two N A C L. तो अगर आप लोग यहाँ पे देखें तो यहाँ पे जो आपका एन ए है यह आपका जाके कंबाइन हो गया सी एल के साथ, ओके, सी एल के साथ, और जो आपका ये बी ए है यह कंबाइन हो गया एस ओ फोर के साथ। ओके, अब यहाँ पे आपको एक बात का ध्यान रखना होगा, कैट, कैटियन और केटायन और एनायन का। कैटायन का मतलब होता है पॉजिटिव चार्ज और एनायन का मतलब होता है निगेटिव चार्ज। जैसे कि अगर आप लोग यहाँ पे देखें कि जो आपका सोडियम है इस पे आपका पॉजिटिव चार्ज होता है, ठीक है, और इसमें अगर आप लोग देखें तो ये आपका जो क्लोरीन है इसमें आपका निगेटिव चार्ज होता है। ओके, तो यही दोनों अगर आप लोग मिला दे तो आपका यहाँ पे बना है N A C L. Okay, अब चलिए आगे चले जाए, एक और देख लीजिए। अब यहाँ पे आपको कुछ इंपॉर्टेंट पॉइंट दिए, जैसे कि the white precipitate of B S O four is form by reaction of S O four two minus plus B A two plus, वही लिखा है जो आपका पीछे दिया हुआ था। ऐसे रिएक्शन को ही हम लोग क्या कहते हैं, double reaction, double displacement, sorry double displacement reaction कहते हैं। ओके, अब चलिए अब बात करते हैं हम लोग ऑक्सीडेशन और रिडक्शन की। अब देखिए जो आपका ये है ना टॉपिक, यह बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, इसको आराम से ध्यान से देखिएगा। सबसे पहले बात करते हैं ऑक्सीडेशन और रिडक्शन में अंतर क्या है। तो देखिए अगर ऑक्सीजन कहीं ऐड हो रहा है तो उसको हम लोग ऑक्सीडेशन कहेंगे, और ऑक्सीजन अगर माइनस हो रहा है तो उसको हम लोग रिडक्शन कहेंगे, और अगर हाइड्रोजन माइनस हो रहा है तो उसको हम लोग ऑक्सीडेशन कहेंगे, और अगर ऑक्सीजन क्या हो रहा है ऐड हो रहा है तो उसको हम लोग रिडक्शन कहेंगे। ओके, यहाँ तक क्लियर हुआ। अब चलिए अब हम लोग ये भी समझिएगा रिड्यूसिंग एजेंट और ऑक्सीडाइजिंग एजेंट क्या होते हैं। तो देखिए अगर कोई जो सब्सटेंस ऑक्सीडाइज हुआ, यानी कि अगर उसमें एडिशन ऑफ ऑक्सीजन हुआ और रिमूवल ऑफ हाइड्रोजन हुआ, तो वह आपका हो जाता है रिएक्टिव, क्या हो जाता है तो आपका रिडक्स रिड्यूसिंग एजेंट हो जाता है, ठीक है। अब बात करते हैं ऑक्सीडाइजिंग एजेंट की, तो जो रिड्यूस हुआ, जैसे कि अगर ऑक्सीजन कहीं हट गया और किसी में हाइड्रोजन अगर ऐड हुआ, इन दोनों में से कोई भी एक केस, तो वहाँ पे रिड्यूस हुआ तो उसको हम लोग क्या कहेंगे, उसको हम लोग ऑक्सीडाइजिंग एजेंट कहेंगे। ओके, अब चलिए जैसे यहाँ पे अगर आप लोग एग्जाम्पल देखें तो यहाँ पे जैसे two C U plus O two heat करेंगे तो आपका बना है टू सी यू ओ, ठीक है, टू सी यू ओ। तो यहाँ पे जो आपका कॉपर है इसके साथ क्या ऐड हुआ है, ऑक्सीजन ऐड हुआ है, तो आपका ये जो कॉपर है यह क्या काम करेगा, ऑक्सीडेशन का काम कर रहा है। ओके, और देख लीजिए, और एग्जाम्पल देखेंगे। अब यहाँ पे अगर आप लोग देखें तो C U O plus H two, तो इसको अगर आप लोग हीट करें तो आपका बना है C U plus H two O. तो यहाँ पे जो आपका सी यू ओ रिएक्टेंट है, यहाँ पे जो ओ है ये या प्रोडक्ट में जाके हट गया है, तो यहाँ पे ऑक्सीजन अगर हट गया तो ये आपका सी यू ओ क्या हो जाएगा, रिडक्शन हो जाएगा। ओके, और ये जो आपका एच टू है इसमें ऑक्सीजन ऐड हुआ है, तो एडिशन ऑफ ऑक्सीजन हुआ है, तो ये आपका क्या हो जाएगा, ऑक्सीडेशन हो जाएगा। ओके, अब चलिए, अब यहाँ पे अपने यहाँ पे देख लीजिए, यही आपका यहाँ डाटा दिया हुआ है। अब यहाँ पे अगर आप लोग देखें तो एक और दिया Z N O plus C, तो जेड एन सी ओ, तो जेड एन ओ यहाँ जो ऑक्सीजन है ये यहाँ पे हट गया है, तो ये आपका क्या हो जाएगा, आपका रिडक्शन हो जाएगा, और सी में आपका ओ ऐड हुआ है तो ये आपका ऑक्सीडेशन हो जाएगा। ओके, एक और एग्जाम्पल देख लीजिए, एम एन ओ टू फिर फोर एच सी एल, तो प्रोडक्ट बना है M N C L two plus two H two O plus C L two. तो यहाँ पे जो आपका एम एन ओ टू है तो यहाँ पे एम एन में से ओ टू हट गया है, यानी कि ऑक्सीजन हट गया, तो आपको ये हो जाएगा रिडक्शन। और अगर आप लोग यहाँ पे देखें तो फोर एच सी एल, तो यहाँ पे सी एल, तो एच में अगर आप लोग देखें एच में तो आपका ऑक्सीजन ऐड हुआ है, तो ये आपका फोर एच सी एल ये क्या हो जाएगा, आपका रिडक्शन हो जाएगा। ओके, क्या हो जाएगा यहाँ पे देखिए आपका क्या हुआ तो H C L oxygen add हुआ था, सॉरी सॉरी ये आपका रिडक्शन, ये आपका ऑक्सीडेशन हो जाएगा। क्यों? क्योंकि हाइड्रोजन में ऑक्सीजन ऐड हुआ है। ओके, यहाँ तक आप लोगों को क्लियर हुआ। अब चलिए, अब एक चीज और हम लोग और समझ लेते हैं कोरिजन का क्या मतलब होता है। कोरिजन का मतलब यहाँ पर देखिए, when a metal is attached by substances around it such as moisture acid, जब कोई मैटर क्या होता है अटैक हो जाता है किसी, देखिए जब सराउंडिंग में जैसे मॉइस्चर या एसिड से कोई मैटर क्या हो जाता है आपका, आ, अगर वो उसके साथ आ जाए तो उस पर जंग लग जाता है। Okay, it is said to corrode, वहां पे हम लोग क्या कहते हैं कि जंग लग गया है। And this process is called corrosion, इसी को हम लोग कोरिजन कहते हैं। अब जो एक ब्लैक कोटिंग बन जाता है सिल्वर और green coating on copper are example of corrosion. अगर कोई ब्लैक कोटिंग हो जाता है जो सिल्वर पे होता है और जो आपका ग्रीन कोटिंग होता है कॉपर पे, यह दोनों एग्जाम्पल आपके कोरिजन के हैं। ओके, अब चलिए अब बात करते हैं रेंसिडिटी, रेंसिडिटी का क्या मतलब होता है। तो देखिए, when fats and oil are oxidize, जब फैट्स और ऑयल में अगर एडिशन ऑफ ऑक्सीजन या फिर रिमूवल ऑफ हाइड्रोजन हो तो they become rancid and their smell and taste change, तब उनका जो स्मेल और जो टेस्ट होता है वह पूरा पूरा चेंज हो जाता है। Usually substances which prevent oxidation antioxidant, जिस कारण हम लोग वहां पे क्या यूज करते हैं, ऑक्सीडेशन को बचाने के लिए एंटीऑक्सीडेंट्स का यूज करते हैं। ओके, फूड आइटम्स में जो कि फैट और ऑयल्स को क्या करते हैं, रखते हैं, ऐसे फूड्स आइटम जिसमें फैट्स और ऑयल पाए जाते हैं उसके लिए।
ठीक है। और यही था आपका रेंसिडिटी। ये आपका एक लास्ट टॉपिक था, ये भी आप लोगों को क्लियर हुआ मुझे उम्मीद है। तो मैं मिलता हूँ नेक्स्ट वीडियो के साथ, तब तक के लिए बाय बाय।